Hello friends, welcome to literary love. Channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप कोई भी वीडियो कभी मिस ना करें। साथ ही अब आप हमें फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे famous Anglo Indian writer Ruskin Bond की एक शॉर्ट स्टोरी के बारे में, जिसका नाम है A Face in the Dark. इसे 2004 में लिखा गया था। फ्रेंड्स, इस स्टोरी की लैंग्वेज जो है वो बहुत सिंपल है, लेकिन इसमें जो supernatural एलिमेंट है वो इसे एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बना देता है। फ्रेंड्स, Ruskin Bond एक एंग्लो इंडियन ऑथर हैं और उनका जन्म हुआ है 19 मई 1934 में। वो अपने फिक्शनल कैरेक्टर रस्टी के लिए बहुत फेमस हैं। उन्हें साहित्य अकेडमी अवार्ड, पद्मश्री, पद्म भूषण ये सभी अवार्ड्स भी दिए गए हैं और उनकी फेमस वर्क्स में our trees still grow in Dehra, a flight of pigeons और द ब्लू अम्ब्रेला ये सभी शामिल हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब स्टोरी को समझने की कोशिश करते हैं। फ्रेंड्स, इस स्टोरी की सेटिंग रखी गई है हिमाचल प्रदेश के बहुत ही खूबसूरत शहर में, जिसका नाम है शिमला। शिमला अपने पहाड़ों, जंगलों के लिए बहुत फेमस है। जितना नेचुरल है वहाँ का नज़ारा, जितना खूबसूरत है, उतना ही रात के समय वो नज़ारा देखने में डेंजरस हो जाता है। रात के समय में लोग जंगलों को अवॉइड करते हैं, मेन रोड से जाना पसंद करते हैं, क्योंकि वहाँ पर कई तरह के ऐसे जंगल हैं जहाँ लोग विश्वास करते हैं कि भूत प्रेत हुआ करते हैं। मगर इस स्टोरी का जो protagonist है Mr. Oliver, वो ऐसा नहीं मानता। Mr. Oliver एक English school Eton of the East में टीचर हैं और वो इन भूत प्रेत जैसी चीज़ों में बिल्कुल विश्वास नहीं करते। वो एक बैचलर हैं और रोज़ शाम को शिमला के मार्केट में घूमा करते हैं। अब उसी तरह एक दिन वो शिमला के मार्केट से घूमकर वापस स्कूल लौट रहे थे, लेकिन उन्हें लौटते लौटते थोड़ी देर हो गई। तो उन्होंने डिसाइड किया कि वो मेन रोड से नहीं जाकर एक छोटा रास्ता लेंगे। वो छोटा रास्ता पाइन फॉरेस्ट से गुजरता है, पाइन जो पेड़ होते हैं उसके जंगल से। फ्रेंड्स, पाइन फॉरेस्ट में एक प्रॉब्लम ये है कि हवा ज़ोर की बहे या धीमी, पाइन के जो पेड़ होते हैं उनके पत्तों से हवा के टकराने पर बड़ी अजीब टाइप की साउंड आती है, बहुत स्पूकी डरावनी टाइप की साउंड होती है और इसलिए भी लोग उधर से जाना नहीं चाहते। मगर ये जो Mr. Oliver हैं ये बहुत ब्रेव हैं और उन्हें इन चीज़ों से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो इन चीज़ों पर कोई विश्वास भी नहीं रखते हैं। इसलिए वो अपने हाथ में एक टॉर्च पकड़े हुए उस जंगल के बीच से जा रहे हैं। अब जब वो उस जंगल में कुछ दूर आगे जाते हैं तो उनकी नज़र एक परछाई पर पड़ती है और वो जब आगे बढ़ते हैं तो देखते हैं कि वो एक बच्चे की परछाई है जो अपना सिर नीचे करके अपने हाथों में अपना सिर लेकर रो रहा है।
अब फ्रेंड्स, ये जो बच्चा है, इसकी रोने की आवाज़ उन्हें बड़ी अजीब लगती है। Mr. Oliver को अजीब लगती है क्योंकि ये नॉर्मल बच्चे की तरह नहीं रो रहा है। इसकी रोने की आवाज़ बिल्कुल शांत है, कोई आवाज़ नहीं आ रही है। और एक तरह से Mr. Oliver कंफ्यूज्ड है कि आखिर इतनी रात के समय इस जंगल में ये बच्चा क्यों है। तो वो उस बच्चे से पूछते हैं कि तुम इतनी रात को इस जंगल में क्या कर रहे हो? क्या तुम्हें पता नहीं है कि इतनी रात गए बच्चों का जंगल में घूमना मना है? मगर वो बच्चा अपना सिर नहीं उठाता और ना ही Mr. Oliver की बात का कोई जवाब देता है। तो Mr. Oliver दोबारा कहते हैं और इस बार थोड़े कड़े आवाज़ में कहते हैं कि मैंने तुमसे पूछा, तुम यहाँ इतनी रात गए क्या कर रहे हो? बच्चों का रात के समय जंगल में घूमना मना है, क्या तुम ये बात जानते नहीं हो? मेरी तरफ देखो। तो फिर वो बच्चा रोना सुबकना बंद करता है और ऊपर अपना सिर ऊपर करता है। लेकिन जैसे ही वो ऐसा करता है, Mr. Oliver के हाथों से उनका टॉर्च छूट जाता है, उनके पैरों तले ज़मीन खिसक जाती है। और ऐसा इसलिए है क्योंकि वो जो बच्चे का सिर है उस पर ना कोई आँखें हैं, ना कान है, ना नाक है, ना मुंह है, सिर्फ एक स्मूथ चेहरा है और उसके ऊपर एक स्कूल की कैप रखी हुई है। अब ये देखकर Mr. Oliver बहुत बुरी तरह डर जाते हैं और उल्टे कदमों से पीछे भागना शुरू करते हैं और चिल्लाते हैं, हेल्प हेल्प, किसी से भी मदद मांगते हैं। थोड़ी दूर जाने पर उन्हें एक जलती हुई लालटेन दिखाई देती है और वो दौड़कर वहाँ जाते हैं, देखते हैं कि वहाँ एक वॉचमैन है। अब उन्हें इस बात की तसल्ली होती है कि चलो, ये जो भयानक चीज़ मैंने देखी उसमें मैं अकेला नहीं हूँ, वहाँ कम से कम एक वॉचमैन है, वो मेरी मदद करेगा। अब वो दौड़कर उस वॉचमैन के पास जाते हैं तो वो उनसे पूछता है कि क्या हुआ साहब, आप क्यों दौड़ रहे हैं इस रात के समय में? तो वो बताता है, डर डर कि Mr. Oliver बताते हैं कि वो वो जो जंगल है ना, वहाँ वहाँ मैंने कुछ देखा। क्या देखा? तो मैंने एक बच्चे को देखा, मगर उसकी आंखें नहीं थी, ना ही नाक थी, ना ही कान थी, ना ही मुंह था। मैं नहीं जानता कि वो क्या था। तो वॉचमैन बोलता है, क्या कहा आपने? ना ही नाक थी, ना ही मुंह था। और उस लालटेन को वो ऊपर अपने चेहरे के पास लाता है और बोलता है, कहीं इस तरह का तो नहीं था। और ये देखते ही Mr. Oliver के मुंह से एक चीख निकल आती है, क्योंकि उस वॉचमैन के भी चेहरे पर ना आंखें थी, ना नाक था, ना मुंह था, यहाँ तक कि आईब्रोज भी नहीं थे। और उसी समय ज़ोरों से हवा चलती है और उस लालटेन की रोशनी बुझ जाती है। और फ्रेंड्स, यहीं पर ये स्टोरी ख़त्म हो जाती है। इस स्टोरी की एंडिंग राइटर ने अपने रीडर्स की इंटरेस्ट जगाने के लिए इस तरह की छोड़ी है, ताकि आप सभी भी ये सोच सकें कि आखिर Mr. Oliver का क्या हुआ। तो फ्रेंड्स, आपको क्या लगता है आखिर Mr. Oliver के साथ क्या हुआ होगा? मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा।
तो फ्रेंड्स, ये थी Ruskin Bond की short story A Face in the Dark.